हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका अपने यूट्यूब चैनल Atish Info Tech में स्वागत है। तो दोस्तों इस जो है वीक की सबसे ख़तरनाक और सबसे चर्चित मूवी The Kashmir Files, जिसकी पूरे देश नहीं, पूरे वर्ल्ड में जो है, पूरे प्रदेश नहीं, पूरे देश में चर्चा हो रही है। दोस्तों, यहाँ पे उत्तर प्रदेश में भी The Kashmir Files movie कल जो है टैक्स फ्री कर दी गई। ना जाने कितने स्टेट और हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी इसकी सराहना की है। चलते हैं दोस्तों, इसके बारे में टोटली पूरा बात करते हैं और डाउनलोड करने का भी मैं प्रक्रिया आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप आएंगे सीधा, ये टेलीग्राम चैनल है जो कि डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है टेलीग्राम चैनल का Atish Info Tech नाम से, जिसमें जो है मैंने अभी-अभी बनाया है और कश्मीर मूवी आपको मिल जाएगी, कश्मीर फाइल मूवी आपको मिल जाएगी, वो भी पूरा फुल मूवी आप जाके देख सकते हैं दोस्तों। ये आ, और आपके इसके बाद मैं बता दूं कि इस मूवी के जो हैं चर्चित किरदार हैं जिन्होंने बहुत अच्छी भूमिका निभाई है। निर्देशक हैं vivek Agnihotri, लेखक हैं वि-, vivek Agnihotri, Saurabh M Pandey और अभिनेता है इसमें जो काम करने वाले हैं Mithun चक्रवर्ती जी हैं, Mithun चक्रवर्ती। और उसके बाद आपको मैं बता दूं Mithun चक्रवर्ती इसके अभिनेता anupam kher हैं और उसके बाद दर्शन कुमार और पल्लवी जोशी इसके मुख्य जो है किरदार हैं। अब दोस्तों बात करते हैं, यह फिल्म एक युवा छात्र कृष्णा की यात्रा के, अ, इर्द गिर्द घूमती है जो प्रोफेस-, अ, प्रोसेसर, प्रोफेसर राधिका मेनन यानी पल्लवी जोशी से प्रभावित होकर के अपने ही लोगों के नरसंहार के बारे में सिखाता है। फिल्म 1990 में कश्मीरी पंडितों के पलायन के आसपास की स्थिति को दर्शाती है। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय जेएनयू के कृष्णा पंडित के एक युवा छात्र की कश्मीर यात्रा पर केंद्रित है। ठीक है दोस्तों, और इसके निर्माता जो हैं ये, आ, आपको पता होगा, इसमें पूरा खर्चा तीन दशमलव फाइव फाइव करोड़ जो है खर्चा लगा है। और इसके छायाकार संपादक स्टूडियो आपको मैं नहीं बताने वाला। और दोस्तों इसके बारे में मैं बता दूं कि anupam kher जी ने इसका जो है एकदम से निश्चल होकर के इस, अ, मूवी का जो है मार्गदर्शन किया है। और इसके बाद इसके अगर मैं बात करूं पूरे और पूरे मतलब कि कश्मीर फाइल हिंदी मूवी का जो मतलब कि Mithun चक्रवर्ती और anupam kher जी ने उन्होंने, अ, इसके बारे में जो निर्माता किए है, जो निर्मित है, यह उनके, अ, मार्मिक जो है निर्देशों को सच्ची घटनाओं पर जो है आधारित है। तो दोस्तों चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को पहले यार सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा और मूवी अगले वीडियो में मैं पूरे मूवी जो है एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और मूवी का जो लिंक मैंने दिया है ये आप डिस्क्रिप्शन में मूवी का लिंक है, जाके मूवी डाउनलोड करिए दोस्तों। और हर एक युवा को जो है वो देखने की, हर हर एक युवा को जो है उनको देखना चाहिए। तो दोस्तों चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, वीडियो को लाइक करें। Thank you.